Arsh news की सारी खबरें आप तक।
वैलकम थाने की टीम ने दो स्नैचर को किया गिरफ्तार, छियासठ मोबाइल फोन बरामद किए। उत्तर पूर्वी जिला के डीसीपी संजय कुमार सेन ने शुक्रवार की रात मीडिया को बताया कि 22 जुलाई को वैलकम थाने में शिकायतकर्ता राहत अली ने एक कंप्लेंट दी थी कि उनसे मोबाइल फोन छीन लिया है, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज किया था, जिसकी प्राथमिक संख्या नंबर चार सौ तिहत्तर बटा बाईस धारा तीन सौ उनासी आईपीसी के तहत मामला दर्ज किया था। मामले को सुलझाने के लिए वैलकम थाने के एसएचओ ने एक टीम बनाई थी। इस टीम के अंदर एसआई दीपक कुमार और कांस्टेबल विकास कुमार इस टीम में शामिल थे। पुलिस टीम ने घटनास्थल के आसपास के सीसीटीवी फुटेज स्कैन किया और आसपास के लोगों से भी पूछताछ की गई और तकनीकी निगरानी के साथ साथ मानव खुफिया जानकारी भी इकट्ठी की गई। गुप्त सूचना के आधार पर जाल बिछाया और एक मोटरसाइकिल पर दो व्यक्ति को जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के पास से पकड़ लिया। उनकी तलाश ली तो उनके पास से एक मोबाइल फोन बरामद हुआ जो कि शिकायतकर्ता से छीना था, जिसके बाद दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया। उनके पास एक मोटरसाइकिल थी जो कि 30 मार्च को गोकुलपुरी थाना क्षेत्र से चोरी की गई थी। आरोपियों की पहचान समीर पुत्र इकरामुद्दीन निवासी ओल्ड मुस्तफाबाद का है। इसकी उम्र 24 वर्ष है। दूसरे आरोपी का नाम अजीम पुत्र रहमतुल्लाह निवासी फरीदपुर जिला बरेली का है। इसकी उम्र 21 साल है। इन दोनों ने अपना अपराध कबूल कर लिया। साथ ही ये खुलासा किया कि लुटेरों के एक अंतर्राज्यीय सिंडिकेट के सक्रिय सदस्य हैं जो थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर के साथ अपनी सिस्टम सेटिंग को बदलने के बाद स्थानीय बाजार में चोरी और लूट के मोबाइल फोन को बेचते थे। उन्होंने आगे खुलासा किया कि वे मोबाइल फोन की मरम्मत में प्रतिष्ठित हैं और गिरोह के नेता जिनका नाम राजा उर्फ अर्जुन, दूसरा बिट्टू, इनके लिए काम करते थे, जो कि 10 से 12 सदस्यों के एक अंतर्राज्यीय गिरोह चलाते हैं। वे अपने लैपटॉप में स्थापित समर्पित सॉफ्टवेयर की मदद से मोबाइल फ़ोन को अनलॉक करते थे, बॉडी को बदलते थे और उनका एक साथी है जिनका नाम सिकंदर है, उसको बेचते थे, जो कि आगे वह करोल बाग और चांदनी चौक में वह बाजार में वो भी बेच दिया करता था। आरोपियों के इशारे से छियासठ फुटा रोड जाफराबाद क्षेत्र में छापेमारी की गई और दिल्ली एनसीआर से लूट किए गए, चोरी किए गए 50 मोबाइल फ़ोन, एक लैपटॉप, एक vacuum LCD, separate machine, glue machine, एक ड्रायर, दो रजिस्टर बरामद हुए। लगातार पूछताछ करने पर उनके कहने पर फिर से छापेमारी की गई और 15 मोबाइल फ़ोन, 40 चार्जर, लैपटॉप इनसे बरामद किए गए। साथ ही इनके तीन साथी हैं जिनका नाम बताया, वह अभी फरार हैं, उनको भी पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है। पुलिस ने जो इनके पास से मोबाइल फ़ोन बरामद हुए थे, उनमें से 18 मोबाइल फ़ोन दिल्ली एनसीआर के थानों में मामला दर्ज है। बहरहाल दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, बाकी इनके तीन और साथी हैं जिन्होंने इनका नाम बताया था, ये तीनों अभी फरार हैं। तीनों आरोपियों को पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है। बहरहाल दोनों आरोपियों से पूछताछ की जा रही है।